ना हाँ बोलेंगे और ना तो ना बोलेंगे। आखिरकार ये पोस्ट किसने किया है और किसके लिए किया है? नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं news4nation. जब से ये पोस्ट सोशल मीडिया पर वायरल हुआ है तब से सियासी गलियारों में ये चर्चाएं होने लगी है कि आखिरकार ये पोस्ट किसके लिए किया गया है। दरअसल ये पोस्ट किया है लालू प्रसाद यादव के बेहद करीबी sunil singh ने। sunil singh ने अपने Facebook पोस्ट पे ये लिखा है कि ना तो ये हाँ बोलेंगे ना तो ये ना बोलेंगे। जहां एक और महागठबंधन सरकार की विपक्षी दल की बड़ी दूसरी बार बैठक होने जा रही है, ये बैठक आज बेंगलुरु में है, तो वहीं दूसरी तरफ दिल्ली में एनडीए की बड़ी बैठक होने जा रही है। इस बैठक में लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास जमुई सांसद चिराग पासवान को भी न्योता मिला है। चिराग पासवान इस बैठक में शामिल होने जा रहे हैं। तो आखिरकार सुनील सिंह ने ये पोस्ट किसके लिए किया है और क्यों किया है? राजद एमएलसी सुनील सिंह ने लगातार अपने सोशल मीडिया पोस्ट से नए नए सियासी संकेत दे रहे हैं। इस बार उन्होंने अपने Facebook पर लिखा है, न तो हाँ बोलेंगे और न तो ना बोलेंगे, निर्देश अनुसार। सुनील सिंह ने इस पोस्ट से सिर्फ अटकल सुनील सिंह के इस पोस्ट से फिर से अटकलों का दौर शुरू हो गया। आखिरकार किसके खिलाफ सुनील सिंह बोलना चाहते हैं, लेकिन किसी शीर्ष नेतृत्व के निर्देश की वजह से चुप्पी साधे हैं। सुनील सिंह ने पिछले दिनों भी सोशल मीडिया के माध्यम से इस तरह का तंज कसा था। उन्होंने अपनी एक पोस्ट में देश का सबसे चौंकाने वाला नेता का नाम पूछा था। यूजर्स ने जवाब में bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का नाम लिखना शुरू किया तो भारी बवाल हो गया। इसके पहले उन्होंने शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर और शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक विवाद के बीच कहा था कि सीएम नीतीश हमेशा से ही मंत्रियों पर नकेल कसने के लिए 5-7 अधिकारियों को लगाए रखते हैं। यहां तक कि एक अन्य सोशल मीडिया पोस्ट में सुनील सिंह ने बिना किसी का नाम लिए तंज कसा था कि bihar की सत्ता का शीर्ष नेतृत्व बेईमान अफसरों से घिरा है, लेकिन खुद को ईमानदार बताते हैं। सुनील सिंह की इन टिप्पणियों के बाद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने भी अपनी नाराजगी जताई थी। कहा जाता है कि विधानसभा में मानसून सत्र के दौरान हुई महागठबंधन विधायकों की बैठक में नीतीश कुमार तब सुनील सिंह पर आग बबूला हो गए थे। उन्होंने नीतीश कुमार और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह की नजदीकियों पर सवाल उठाया था। सूत्रों के अनुसार उस दौरान नीतीश और सुनील सिंह के बीच बहसबाजी के बचाव करने के लिए bihar के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव को उतरना पड़ा था। हालांकि उस बैठक के बाद से सुनील सिंह के तल्ख तेवर शांत थे, उन्होंने चुप्पी साध रखी थी।
अब अचानक फिर से सुनील सिंह ने अपनी इस पोस्ट से कयासबाजी को हवा दे दिया है। आखिरकार वे किसके खिलाफ बोलना चाहते हैं, जिसे लेकर उन्होंने चुप रहने का निर्देश दिया गया था। पिछले दिनों के प्रकरण से स्पष्ट है कि उनके निशाने पर सीएम नीतीश रहे हैं। ऐसे में अब सोशल मीडिया पर यूजर सुनील सिंह से यह भी पूछा जा रहा है कि क्या राजद में रहकर वे नीतीश के साथ काम करने में असहज हैं। वहीं एक और नीतीश की पहल पर विपक्षी दल की बैठक बेंगलुरु में हो रही है। खुद राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव और bihar के डिप्टी cm Tejashwi yadav भी वहां मौजूद है। लेकिन दूसरी ओर सुनील सिंह ने अपनी पोस्ट से फिर से नई अटकलों को जन्म दे दिया है। क्या mahagathbandhan में राजद और जदयू के रिश्ते में कुछ खटास है? क्या फिर सुनील सिंह किसी नई सियासी राह को देख रहे हैं, जिस वजह से इस संकेत में वो नए राजनीतिक संदेश की ओर इशारा कर रहे हैं? या सुनील सिंह का व्यक्तिगत मामला जिसका राजनीति से कोई संबंध नहीं है? ऐसे कई सवालों को एक साथ सुनील सिंह की इस पोस्ट ने जन्म दिया है। तो जहां एक तरफ RJD MLC Sunil Singh के इस पोस्ट के बाद सियासी गलियारों में ये चर्चाएं होने लगी है कि आखिरकार सुनील सिंह ये पोस्ट किसके लिए किए। लगातार सुनील सिंह मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के लिए पोस्ट करते रहे हैं, डायरेक्ट नहीं इनडायरेक्टली वे में वो हमेशा से नीतीश कुमार की सरकार को लेकर पोस्ट करते रहे हैं। तो वहीं दूसरी तरफ कल सुनील सिंह ने जब से ये पोस्ट किया है तब से लगातार ये चर्चाएं हो रही है कि आखिरकार सुनील सिंह ने ये पोस्ट किसके लिए किया है, क्यों किया है। और जहां एक तरफ मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने पिछले दिनों मानसून सत्र में सुनील सिंह को बहुत अच्छे तरीके से समझाया था, उसके बाद सुनील सिंह का भी बयान सामने आया था कि नीतीश कुमार अगर मुझे डांटते हैं, बोलते हैं, तो मैं उन्हें आशीर्वाद के तौर पर खुद को लेता हूं। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। अनेक अपडेट्स के लिए देखते रहे news4nation.